वेलकम टु जेके सिटीडी सिर्कल तो दोस्तो आज हम आपको पढ़ाएंगे जुमु एंड कश्मीर के मोस्ट इंपॉर्टेंट करन्ट एफियर्स नौबर 2022 से लेकर अक्तूबर 2023 तक जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट करन्ट एफियर्स है वो हम आज इस वीडियो में आपको पढ़ाएंगे ये वीडियो जो है सेट 2 रहने वाला है इस लेक्चर की जो पीडियाफ है वो आपको हमारे टेलेग्राम चनल पे और वाटसब ग्रूप पे शियर कर दी जाएगी इसी वीडियो के डिस्क्रिशन बोक्स में लिक्स है आप जा सकते हैं और जॉइन कर सकते हैं और इस वीडियो को आप फ्रेंड्स के साथ शियर भी कर सकते हैं और चनल को भी सबस्क्राइब कर सकते हैं डेली वीडियो पाने के लिए तो दोस्तो हमने यहाँ पे आपके लिए लेकर आये हैं MCQs इन MCQs के जिरिए आपको current affairs जो है वो cover किया जाएगा तो सबसे पहला जो MCQ है शिकारगा दे conservation and breeding center जो शिकारगा है दे conservation और breeding center का हांगुल वो किस district जमुए कश्मीर के किस district में locate है अननतनाग कुलगाम सिरीनगर पलवामा तो गाइस वो आपका पलवामा में है 2013 में इसको construct किया गया था breeding center को और ये पलवामा के त्राल area में जो है ये पढ़ता है ये आपको याद रखना है ठीक है तो यहां पर हांगुल जो है इस पर आपको दो तीन points याद रखने है जो कि exam point of view से important है exam में आप से पूछा जा सकता है हांगुल जो है इसको कश्मीर red stack भी बोलते है ठीक है क्या बोलते है कश्मीर कश्मीर red stack is an illic sub-species of native to India ये sub-species है native इंडिया के and इसको state animal भी है ये कश्मीर का ठीक है दाहांगुल is the state animal of the former state and current UT आप जमुएंड कश्मीर ये state animal है जमुएंड कश्मीर UT का और कश्मीर में ये दाशी गाम नेशनल पारक में जो है इसको found किया गया है और जो आपका पीर पंजाल range है हिमाचल परदेश तक वहाँ पे भी ये found किया गया है और दाशी गाम की से आप से ये भी पूछा गया है दाशी गाम की जो total elevation है वो है आपका 3035 meters ठीक है चौथा point जो आपको याद रखना है regarding हांगुल according to the most recent census जो हुआ है mostly 2017 में तो जो total population है ना guys हांगुल की वो total है 182 JNK में total 182 हांगुल जो के 2017 census के मताबिक जो है अब 182 ही बचे है क्योंकि ये indigenous species है इसलिए इनकी breeding की जाती है जो के पलवामा के district में त्राल के place में वहाँ पे construct की गई है तो दो तीन चीज़े कौन-कौन से आपको याद रखना है regarding हांगुल सबसे पहले जो breeding center और शिकारगा the conservation है हांगुल का वो पलवामा में है पलवामा में किस जगह त्राल में कब बनाया गया 2013 में ठीक है ओके हांगुल को और किस नाम से जाना जाता है कश्मीरी red stack ठीक है और क्या point है इसमें में और है ये state animal है जमौन कश्मीर यूटी का और क्या है में ये found किया जाता है दाशिकारगा नेशनल पार्क में जिसकी elevation ह है 3035 में और क्या है इसमें में एकार्डिंग तो मोस्ट जो census हुआ था 2017 में जो population है हांगुल की वो टोटल है 182 जमौन कश्मीर में तो ये दो तीन चीज़े आपको याद रखनी है regarding हांगुल ठीक है गाइस चलिए फिर आगे चलते है ओके second number पे जो current है ये MCQ टाइप है औ the creation of felted rugs and mats by layering and compressing wool fibers is called जो create किये जाते है felted rugs and mats by layering and compressing wool fibers को उनको क्या कहते है गाइस उनको paper कैसे होती है यहां पर आप देख सकते हो इसमें सिकल मुक्तिलिफ तरह की आठ्स यहां पर बनाये गए है इनकी जो process होती है गाइस वो होती है नम्दा जो है यह made होता है in several stages बहुत सारे stages में यह बन रहा होता है and इसमें require होते है sicklers, craftersmanship एक अच्छे sickle जिनके पास होता है वो इन नमदाज crafters को बनाते है that has been passed down through generations grading, creating the border इसमें grading की जाती है जो ये border पे ये lines दिखे हुए है, ये बनाए जाती है creating a layer, फिर layers में इनको जो है, वो design किया जाता है sprinkling soap solution डाला जाता है rolling the नमदा, फिर roll किया जाता है एक machine होती है, अगर आपने कश्मीर में आगर रहते हैं तो वहाँ पे machine में जब उसको roll किया जाता है, वहाँ पे उसकी designing होती है, dry किया जाता है finally, our work किया जाता है all our steps in the नमदा making process ये सारे steps होते हैं तबी ये नमदा जो है, ये design किया जाता है, तो बहुत ही complicated process होती है नमदा craft बनानी में third one, जो current affair है ये news में भी रहा था which district in J&K is planning to have the world's largest cooperative grain storage facility तो जुमाइन कश्मीर का वो कौन सा district है, जिसने plan किया है world's largest cooperative grain storage facility बनाना तो यहाँ पे options है, अनन्तनाग, पूच, राजोरी, कुलगाम तो right option है guys, आपका राजोरी, ठीक है, राजोरी is the first district in J&K जिसने plan किया है, world's largest cooperative grain storage facility जो है, उसको बनाने के लिए और ये news में क्यो रहा है, यहाँ पे आपको रहा है guys, वो है 1 lakh करोर, ठीक है, 1 lakh करोर cabinet में पास किया गया था, to establish the world's largest grain storage plan, अब इसका aim क्या है, initiative क्या है guys, आपका जो इस में initiative रहा है, वो है, damages को कम करना, prevent disastrous sales by farmers, और जो farmers है, उनको अच्छा मुनाफ़ा देना to their profit and bloster the country's food security and national security, food security को bloster करना, these are the main initiatives of world's largest grain storage, अब यहाँ पे आपको तीन चीज़े इसमें याद रखने है guys, सबसे पहला जोमो एं कश्मीर में कौन सा लिष्टिक है, जिसने प्लान किया है, world's largest cooperative grain storage facility बनाना, तो राजोरी, ठीक है, पहला point, दूसरा point, union cabinet ने approve किया था, इसको union cabinet में जो है, इसको approval मिला था, world's largest grain storage plan को बनाना, cooperative sector में, जिसका budget जो है, one lakh करोर जो है, रहा है, और इसका जो main initiative है guys, वो damages को कम करना, dissidious sales by farmers, यानि कि farmers को help करना to their income, to their profit of their agriculture and bloster the security को bloster करना, these are the main initiatives of world's largest grain storage plan, ठीक है guys, यहां तक आपको समझाया, चलिए, आगे चलते हैं, fourth current affair is, who among the following is the div general commissioner of Kashmir, तो यहां पे आपको बताना है कि इन में से कौन सा div general Kashmir है, div general commissioner है Kashmir का, Mr. Ramesh Kumar, Mr. Mohamed Ajaz Asad, Mr. Avni Lawasa, Mr. Vijay Kumar बिधूरी, तो यह हाल ही में बनाया गया है इसको, Mr. Vijay Kumar बिधूरी, यह इसको बनाया गया, Div general commissioner of Kashmir, ठीक है guys, यहां पे आपको यह याद रखना है, fifth current affair, जो कि most important है, the IUCN, International Union for Conservation of Nature, has listed the hangul as, तो IUCN की मताबिक, जो hangul है, उसको किस list में डाला गया है, तो options है, distributed species, extended species, तो उसको endangered species में list किया गया है, किसको, hangul को, IUCN के मताबिक, जिसका नाम है, International Union for Conservation of Nature, अब इसमें आपको तीन पॉइंट सियाद रखने हैं, ठीक है, according to the IUCN, यहनि कि International Union for Conservation of Nature, red list, जो इसमें जो list निकाला जाता है, red list में, उसमें जो endangered species है, उनको डाला जाता है, तो hangul जो है, यह critically endangered species में, इसको list किया गया है, red list में यह, इसको डाला गया है, दूसरा point आपको याद रखना है, the hangul is the only surviving species of ascetic red deer, यहनि कि ascetic red deer में, सिर्फ hangul ही जो है, जो species में सरेवायो कर रहा है, 2013, कश्मीर State Wildlife Department ने establish किया है, captive breeding center को, शिकारगा, जो कि हमने पहले current रफिर में आपको पढ़ाया था, on the Serenagar Anantanag route, यानि कि Serenagar Anantanag पुल्वामा के district में, ट्राल जो area है, वहाँ पे शिकारगा breeding center को बनाए गया है, ताकि जो hangul है, उनकी breeding species को बढ़ाया जाए, ठीक है, ओके, अब यहाँ पे आपको दो तीन चीज़े याद रखने हैं, hangul के मुताबिक, ठीक है, regarding the hangul, IUCN, यह क्या है गाइज, International Union for Conservation of Nature, यानि कि nature में जो भी चीज़े होते हैं, जो भी nature से related है, उनको conserve करना, that is organization, यह world organization है, ठीक है, has listed, उसने list किया है hangul को as endangered species, ठीक है, अब according to the IUCN, red list, पहला point, दूसरा point, the hangul is only surviving species, यह सिर्फ only one surviving species है, ascetic red deer में, ठीक है, क्योंकि deer में बहुत सारी species होते हैं, और ascetic red species में यह only surviving species है, जिसको hangul कहते हैं, 2013 में कश्मीर स्टेट में wildlife department ने captive breeding center जो है, उसको construct किया, उसको बनाया, इन शिकारगा, जो शिकारगा है, सिरी नगर अनंतनाग रूट पे, उसको establish किया, ताकि hangul के जो species है, उनकी breeding हो सके, और उनको conserve किया जा सके, ठीक है, I hope, यहां तक आपको अच्छे से समझाया होगा, चले आगे चलते हैं, sixth current affair, जो है, which of the following formulas producer organization, FPO, जिसको बोलते हैं, is the first FPO to get the import export license in Jumu and Kashmir, यहां पर हमें बताना है कि Jumu and Kashmir में वो कौन सी first FPO company है, जिसको license मिली है, import export license मिली है, उसको to get import export license in Jumu and Kashmir, तो यहां पर options है, नुर्द्रेश potato seed producer company limited, क्यासिक, floral farmers producers company limited, farmers producer company limited, चिनाब vegetable producer company limited, ठीक है, तो इसमें जो option रहेगा, farmers producer company limited, इसको first PFO मिला है, import export license Jumu and Kashmir में, ठीक है, seventh current affair, जो हमारे सामने है, मुशुक बुद्जी is a type of, जो मुशुक बुद्जी है guys, यह किस का type है, मेज, apple, rice, almonds, जैसा कि यहां पर हमने आर रही photo भी डाला है, तो यह rice का type है, किस का type है, राइस का type है, इसमें आपको दो तीजे, तीन चीजे जो है, वह आपको याद रखनी है, सबसे पहला, मुशुक बुद्जी जो है, यह rice का short, bold, aromatic rice grown, higher regions of Kashmir Valley में, जो भी higher regions है Kashmir Valley के वहाँ पे उसकी cultivation होती है, the cooked rice is unique and possesses harmonious blend of taste, जब उसको पगाया जाता है, तो उसमें से एक harmonious blend of smell of taste जो है, वो निकलता है, आर्मोरा एंड रिच और्गेनो leptic properties इसमें, जो है, वो पाई गई है, it is mainly is grown in areas, सागम, यानि कि अननतनाग के डिश्टिक में पांजथ सोफ शाली अपडिश्टिक अननतनाग एंड बीवरा बेल्ट अपडिश्टिक बढगाम, यानि कि अननतनाग और बढगाम के कुछ अलाकों में इसकी cultivation होती है, जिसको कहते हैं, मुशुक बुद्जी, ठीक है, ये भी आपको तरीके से स्मेल निकलती है, और इसमें जो टेस्ट होता है, वो भी हार्मोनियस बहुत भी बहुत अच्छा होता है, अरोमा इसमें जो है रिच और गेनो प्लेंटिक प्रॉपर्टीज भी होती है, ये मैनली जो है, ग्रोन किया जाता है, सागम, पंजगाम, सोफशाली आपडिस्टिक अनंतनाग, एंड बीरवा, बैल्ट आपडिस्टिक बरगाम, या निके, अनंतनाग और बरगाम इन दोनों डिस्टिकों में इसकी जो है, ग्रोन होती है, इसकी related है Immunization Mission Indra Duhnish IMI 5.0, Lodging Complaints Under PGSA, Registration Under Jumayen Kashmir State Self-Employment Sikkim, या Option No. MSME Registration. UWIN application जो है वो relate है आपकी Immunization Mission Indra Hanush IMI 5.0. अब ये क्या है गाईज, UWIN क्या है असल में, ये एक application जिसको Government of India ने lodge किया to keep track of vaccination status of children and pregnant women. यानि कि इसमें हम track कर सकते हैं कितने children और कितने pregnant women को vaccine लगाया गया है और this app aims to provide vaccination और ये प्रोवाइड करते हैं vaccination details are both at any time for the UWIN application operation the government is training employees. यानि कि इस application जरिये employees को train भी किया जाता है और दूसरा इसका main module है कि Government launch इसलिए की है ये application ताकि children and pregnant women है उसको vaccination status जो है वो दिया जा सके. COVID-19 जो है जो उसका vaccination निकला था उसके bad ही इसको भी इंडिया में लाया गया तो UWIN is the application जो कि Government of India ने लाउंच किया है और ये रिलेट है Immunization Mission इंदरा हनुश IMI 5.0 से ठीक है Current affair 9 the shrine of पीर बाबा बुदन अली शाह रह्मत अलाहि अला is situated at जो shrine है पीर बाबा बुदन अली शाह का वो कहां पे है guys सिरी नगर में है बढगाम में है सांबा में है या जमू में है तो वो जमू में आपका पड़ता है अगर आप जमू से सतवारी के दरब जाते हो तो बीच में रास्ते में ये shrine बिल्कुल रोड पे ही आता है और इसमें तीन चीज़े आपको याद रखनी है जो पीर बाबा है guys वो बॉं हुआ था तलविंदी पंजाब में ठीक है जो shrine है वो locate है on the outside of the city at a distance of 8 km दूर है ये जमू city से towards the aerodome at सतवारी यानि कि जो सतवारी की दरब जब हम जाते है तो aerodome वहाँ पे आता है उसी के नजदी ये shrine जो है पीर बाबा का locate है क्या कि आपने याद रखा इस current affair में सरसे पहला जो पीर बाबा बुदीन अलीश शाह है उसका जो shrine है उसका जो मजार है वो जमू district में है एक point दूसरा point अगर आप से ये पूछा जाएगा कि पीर बाबा कहां पे जो है वो बॉर्न हुए है तो आपको लिखना है तलविंदी पंजाब में अब ये कहां पे लोकेट है exactly ये लोकेट है जो उसका shrine है ये आपके जमू city से 8 km दूर towards aerodome at सत्वारी यानि कि aerodome सत्वारी के बिल्कुल जो है उसके पास में ही ये shrine of बाबा पीर बाबा का लोकेट है ठीक है गाई यहां तक आपको समझाया है चलिए फिर आगे चलते है current affair 10 the kashmir steel rolling mills is an ISO 9001 and 14000 certified company producing the largest manufacturers of TMT bars in German Kashmir state it is located at जो kashmiri state rolling mill है guys जो certified हुई है 9001 से and 14000 से जो produce करती है largest manufacturing TMT bars जमान कश्मीर state में वो कहां पे लोकेट है guys वो है आपका बड़ी ब्रहमना जमू में ठीक है वहां पे ही TMT TMT bars जो है वो produce किये जाते है TMT bars manufacture किये जाते है in kashmir steel rolling mills जिसको जो के बड़ी ब्रहमना जमू में लोकेट है जिसको certified company भी जो कहा जाता है 9000 वान से लेकर 14000 ठीक है current affair 11 the siri nagar district recently achieved the milestone of becoming there तो siri nagar ने recently जो है किस में milestone जो है वो achieve किया है less populated city of India smart city of India under smart city mission model districts of the country under swach bharat mission गरामीन या option number d plastic free district of the country तो उसने milestone achieved किया है guys model districts of the country under swach bharat mission गरामीन ठीक है इसके under ही जो है milestone siri nagar जो है top पे आथा जिसके about score जो है इसका 83.0% जो कि पूरे इंडिया में first number का rank जो है achieve किया है milestone अचीव किया है किसने siri nagar district ने ये आपको याद रखना है current affair 12 siri nagar district is comprised of how many villages तो siri nagar में कितने villages है total how many villages are there in siri nagar district 20, 26, 25, 28 तो total नमरा villages जो है siri nagar district में वो है 26 current affair 13 कादरी मुझदबा a distinct craft revivalist from kashmir is founder of which luxury brand of pashmina तो ये एक कदरी मुझदबा है जो कि craft revivalist है कश्मीर का वो किस luxury brand of pashmina का founder है पश्टुष वीवर्स विला मी एंड के उस वाल तो guys मी एंड के का वो luxury brand है जो कि revivalist कदरी मुझदबा ने found किया था मी एंड के lupine a wild flower ये एक wild flower है naturally grows in which of the following famous tourist destination lupine जो है ये एक wild flower है तो ये कहां पे grow किया जाता है इसकी destination कहां पे है किस tourist destination पे locate है पहल गाम यूसमर्ग, गुलमर्ग, सोनमर्ग राइट उप्शन नमबर गुलमर्ग गुलमर्ग में ये जो है grow होता है जिसका नाम है lupine a wild flower 15 current affair जो है ministers of state and chairperson जमुएन कश्मिर वकप बोर्ड इस तो minister of state and chairperson है जे एन के वकप बोर्ड का वो कौन है डाक्टर दारा कशन अंदराबी, Mr. महमद अब्दलरह्मान, Mr. नजीर अहमद खान, Mr. साजिद यहया नक्ष तो डाक्टर दरक्शन अंदराबी जो है ये minister of state and जे एन के वकप बोर्ड की chairperson है ठीक है, ये भी इस साल बहुत ही ज़्यादा news में रही है, इसलिए ये question भी आपसे पूछा जा सकता है Who recently got appointed as the state election commissioner of JNK Recently किसको appoint किया गया state election commissioner of JNK को ब्राज राज शर्मा, ब्राज किशोर शर्मा, ब्रिज राज किशोर, ब्राज किशोर लाल ब्राज राज शर्मा जो है, इसको recently appoint किया गया as the election commissioner of JNK क्योंकि elections आने वाले है, इसलिए इसको जो है लाया गया है The state election commissioner of JNK, Mr. ब्राज राज किशोर, got appointed under which section of JNK किस पंचाईती राज एक्ट 1981 को, इसको appoint किया गया, new state election commissioner को, यहाँ पे options है, और right option है आफका sub section 3 of section 36 के तहत, इसको appoint किया गया as election commissioner of JNK Recently the prime minister Narendra Modi handed the French national assembly president a gift made in Kashmir It is to, कौन सा वो gift था, hand embroidered pashmina shawl, handmade namda, paper maji wall plate या hand nicked silk Kashmiri carpet, hand nicked Kashmiri carpet जो है इस ने, Narendra Modi ने gift किया था French national assembly president को The North India's largest zoo, Jambo zoo is situated in, जो North India का सबसे largest zoo है, जिसको Jambo zoo भी कहा जाता है जिसको Jambo zoo कहते है, वो कहां पे है उदमपोर, सिरीनगर, पहलगाम, नगरोटा तो guys, वो आपका नगरोटा में है, ठीक है, Jambo क्यों इसको रखा गया है, क्योंकि Jambo zoo जो है, यही वो शक्स है, Jambo zoo जिसने Jambo zoo को invent किया था, ठीक है, और इसी के नाम से, Jambo का नाम पढ़ गया फिर, Jambo, J-A-W-M-U और इसी के नाम से, इस zoo का नाम भी रखा गया है, Jambo zoo, यह कहां पे है, नगरोटा में, जो मू के नगरोटा में है, ओके, करन्ट एफिर 20, अबर लास्ट करन्ट एफिर आफिर अफिर अप इस सेशन टोड़े, इश्फाक एहमद है, इस बीन तो राइट उप्शन नमबर B, यानि कि फुटबाल में इसको हैड कोई बनाया गया, अडर 16, तो गाइज, आप यहां तक आपको सारे करन्ट एफिर अच्छी से समझाए होंगी, आप इस वीडियो को जाज़र लाइक करते हैं, शियर कर देम लिए फ्रेंड के साथ, और आ अगर आप पहली वार हमारी चनल पर विसट करें हो चनल को भी सबस्क्राइब करदे, डेली वीडियोस पाने के लिए, ठीक है, तो चेले आज का वीडियो लगिया करते हैं,